Hi friends, good morning, welcome to ixamBee. I hope आप सब अच्छे हैं and you are preparing well for examination. तो शुरू करते हैं आज का हमारा Current Affairs जो कि है fifteen, sixteen and seventeen April 2023। Indian American CEO Raj Subramaniam presented with Pravashi Bharatiya Samman. तो देखो ये जो Pravashi Bharatiya Samman, ये जो दिवस है ये जनवरी मंथ में मनाया जाता है, ठीक है। तो हर साल गवर्नमेंट किसी एक प्रवासी भारतीय को ये सम्मान से, आ, नवाजती है। So this year it has been CEO Raj Subramaniam. तो ये जो राज सुब्रमण्यम है ये कहाँ के सीईओ हैं? ये है फेडेक्स के सीईओ। फेडेक्स जो ग्लोबल ट्रांसपोर्टेशन जेंट है, Indian American CEO of the global transportation giant FedEx, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। एंड वन मोर थिंग ये है, this is the highest civilian award given by India to a person of Indian origin and Indian diaspora. मतलब जो इंडियन नहीं है और किसी दूसरे कंट्री का सिटीजन है बट ये इंडियन ओरिजिन से है, मतलब इनके माताजी पिताजी या ये खुद इंडियन ओरिजिन से रहे हैं, तो ऐसे लोगों को क्या मिलता है? Highest civilian award given by India to person of Indian origin and diaspora. Subramaniam जो है ये पचपन साल, मतलब इट डजेंट मैटर, पचपन साल के हैं वो, उनको अवार्ड किसने दिया? Indian ambassador to US Taranjit Singh Sandhu, जो उनको इंडियन हाउस में ये अवार्ड को दिए हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। और इसके साथ और एक नाम दर्शन सिंह धालीवाल, इनको भी ये अवार्ड मिला। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ, वो है SBI approaches Supreme Court for clarity on personal hearing for defaulters. देखो यहाँ पे एक न्यूज़ आपको समझना है, वो ये है कि कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट का एक न्यूज़ आया था जिसपे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि अब डिफ़ॉल्टर्स डिक्लेयर करने से पहले जो, जो डिफ़ॉल्टर है उसको भी कोर्ट सुनना चाहेगी, without hearing his और her side the judgement can not be given. Supreme Court ने ये कहा था। लेकिन इसमें बहुत सारा चैलेंजेस ये आ रहा था बैंक की तरफ से एंड RBI की तरफ से कि अब बहुत सारे गाइडलाइंस जो अलग-अलग थे लोगों को क्लासीफाई करने का कि कैसे डिफ़ॉल्ट होगा या कैसे किसी को डिफ़ॉल्टर डिक्लेयर किया जाता है, अब उसका पूरा डेफिनेशन चेंज होने जा रहा था। इसीलिए बैंक ने फिर से सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट के पास क्लैरिफिकेशन के लिए गया है कि जो पर्सनल हियरिंग है जिसको बैंक ने कहा है by suggesting that the lender should be allowed to share only relevant extract of the forensic audit report with the borrower. तो देखो किसी को भी डिफॉल्टर ये करने से पहले जो बैंक है वो किसी के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन निकालती है, उसके बाद ही डिफ़ॉल्टर डिक्लेयर करती है। तो ये सारा चीज़ इस न्यूज़ पे है। चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है PM Modi inaugurate first AIIMS in north east in Guwahati. तो ये आपको ध्यान में देना होगा कि गुवाहाटी का या नॉर्थ ईस्ट का जो पहला एम्स है वो कहाँ पे, गुवाहाटी में हुआ है, एंड थ्री मेडिकल कॉलेजेस। ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़। ये जो तीन मेडिकल कॉलेजेस हैं कहाँ पे हैं? ये नलबाड़ी में है, नावगांव में है एंड कोराजकोर में है। ठीक है, ये आपको याद रखना होगा क्योंकि इट कैन बी आस्क्ड। चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है PM express happiness over first over dimension cargo. तो देखो बेसिक न्यूज़ क्या है, जो इंडिया का चिकन नेक है, मतलब अगर आप देखोगे इंडिया का मैप, ये चिकन मैप है, ठीक है, तो ये जो चिकन नेक है ये पूरा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, लेकिन जो बांग्लादेश है ना वो यहाँ पे है, ये है बांग्लादेश, राइट। तो मतलब आप देखो अगर इंडिया को यहाँ से कोई यहाँ सामान भेजना होगा तो एक तो ये रूट होगा या दूसरा रूट कि ये वाटर के थ्रू जाए, लेकिन एक रूट हो सकता है ये दूर से वाटर के थ्रू जाए तो वो तो बहुत कॉस्टली अफेयर हो गया। तो ये बांग्लादेश वाटर के थ्रू ये यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा सामान, ठीक है। तो यही था न्यूज़ कि जो पहला मल्टी मॉडल पोर्ट है वो यूज़ किया गया है। कार्गो किसका गया है? नुमालीगढ़ रिफाइनरी का expansion project at it has reach Pandu multi modal port via Indo Bangladesh protocol route. तो ये आपको ध्यान में देना होगा, ठीक है। ये कोलकाता शहर से शुरू हुआ है उन्नीस मार्च को एंड ये अभी जाके पहुंचा है, तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है G twenty M S C S meeting in Varanasi. तो देखो G twenty M M S M S C S meeting in Varanasi to feature Maharshi initiative in millets and other ancient grains, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में देना होगा। इस न्यूज़ के बारे में तो हम डिटेल में चर्चा करेंगे जब ये खत्म हो जाएगा। ये सत्रह तारीख मतलब आज से शुरू हुआ है वाराणसी में, एंड इस पर एक नए टर्म को आपको याद करना है, वो है महर्षि। इसका फुल फॉर्म क्या है? Millets and other ancient grains. Other को देखो अलग तरीके से लिखा गया है, तो ये आपको ध्यान में देना होगा। चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है F A H D minister, ठीक है, fisheries and animal husbandry development minister Purushottam Rupala launches animal pandemic preparedness initiative and World Bank funded animal health system support for one health, ठीक है। तो ये एनिमल्स के लिए किया जा रहा है ताकि एनिमल्स में अगर पैंडेमिक फैले तो उसको कैसे रोका जाएगा। तो ये वर्ल्ड एड फंडेड प्रोग्राम है जिसका नाम है animal health system support for one health. ये आपको ध्यान में देना होगा एंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार कुछ चीज़ें एनिमल में फैलती है तो वो फिर लंबे समय तक रहेगी तो ह्यूमन में भी आना शुरू हो जाएगा। वैसे ही कोविड जैसे इंसानों में फैलती है तो इंसानों से एनिमल में भी फैलने की चांसेस है, तो उनको भी बचाना है। उनको बचाने के लिए ये वर्ल्ड बैंक फंडेड जो प्रोग्राम है इसको भी इंडिया में लॉन्च किया गया इनिशिएटिव को।
चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है N A H I, National Highway Authority of India. इन्होंने क्या एनेबल किया है? FASTag based payment at forest entry point. तो जितने भी फॉरेस्ट एंट्री पॉइंट है उसमें ये इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग टाइप का एक सिस्टम, जैसे कि फास्टैग, वैसे ही एक सिस्टम को एनेबल किया गया है at the forest entry point. ठीक है, तो ये जो एमओयू है ये कहाँ से शुरू हुआ है? नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। ठीक है, ये कौन से स्टेट में है? आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना के स्टेट्स पे भरे हुए हैं। यहाँ पे इसको R I R F R F I D technology में एनेबल किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ में चलते हैं, वो है रीजनल ऑडिट आदि महोत्सव इन राउरकेला उड़ीसा। तो देखो, सिंपल सवाल आपको ये पूछ सकता है कि रीजनल आदि महोत्सव कहाँ पे कहाँ पे। अब ये रीजनल है तो ये मल्टीपल जगह पे होंगे, राइट। तो एज सच अभी कोई एग्जाम नहीं है इमीडिएट, तो ये न्यूज़ शायद रिलेवेंट ना रहे आपके आने वाले एग्जाम में भी, क्योंकि रीजनल है तो ये आने वाले दिन में और भी जगह पे होगा। बट आपको ये पता होना चाहिए कि राउरकेला उड़ीसा में जो स्टील प्लांट है वहाँ पे ये, अ, रीजनल आदि महोत्सव सेलिब्रेट किया गया है, क्योंकि ये सवाल पूछ सकता है कि राउरकेला में कहाँ पे किया गया, at SAIL exhibition ground Rourkela. ठीक है, with Steel Authority of India Limited. या ये पूछ सकता है कि कौन सा C P, C P C के साथ किया गया, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज, तो सेल के साथ किया गया। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है second G twenty health working group meeting to commence in Goa from April 17। ठीक है, G twenty health working group meeting to commence in Goa from April 17। अप्रैल 17 से ये जी ट्वेंटी मीटिंग जो कहाँ शुरू होगा? गोवा में शुरू होगा। चलते हैं आगे नेक्स्ट न्यूज़ में, वो है Union Home Minister and Ministry of Cooperation. इन्होंने क्या दिया? महाराष्ट्र भूषण। महाराष्ट्र भूषण एक रीजनल अवार्ड है जो स्टेट का होता है, जैसे भारत भूषण या पद्म भूषण होता है, भारत रत्न होता है, वो नेशनल लेवल पे है और ये स्टेट लेवल पे है। तो एक महाराष्ट्र भूषण अवार्ड है, ये किसको मिला है? डॉक्टर अप्पा साहेब धर्माधिकारी। ये आपको याद में रखना होगा, है ना। इस अवार्ड को किसने दिया? इस अवार्ड को दिया होम मिनिस्टर, जो Union Home Minister and Union Cooperation Minister है अमित शाह, उन्होंने इस अवार्ड को दिया है। With this, we are done for the day. Let's meet tomorrow morning once again. Till then, unfold your potential. All the best for all the exams that you are preparing, and all, and always remember, ixamBee helps you prepare 50% faster.